हेलो व्यूअर्स, आज शोभा पोरवाल्स किचन में हम बनाने जा रहे हैं oats और रवा की हेल्दी इडली, जो अपने आप में पौष्टिक तो है ही, फाइबर और कार्बोहाइड्रेट से भरपूर है। जिसके लिए मेन इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता है वह है oats, रवा, बेसन, राई, जीरा, हींग, कड़ी पत्ता, हरा धनिया, अदरक, हरी मिर्च, गोभी, मटर, गाजर, नमक, इनो, दही, तेल और पानी। अब हम दो कप oats भूनेंगे। दो कप oats को हमें हल्का रोस्ट करना है। इसके लिए हमें कम से कम एक से डेढ़ मिनट का समय लगेगा। oats हमारे सिक गए हैं। सिर्फ हमें तीस सेकंड के लिए रवा को कढ़ाई में डाल के इसका मॉइस्चर निकाल लेना है। ये हमारे तीस सेकंड हो गए हैं और अब हम इसे भी दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। इडली का बैटर बनाने के लिए हमें सबसे पहले रवा को दस मिनट के लिए दही में भिगोना है। लेकिन रवा हम तभी भिगोएंगे जब रवे का मॉइस्चर निकल कर रवा ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हम दही में भिगोएंगे। मैंने भिगो करके रखा है पहले से। ये देखिए, ये एक कप रवा है और जो oats हमने रोस्ट कर लिए हैं उसका हम पाउडर बना लेंगे। ये एक कप रवा है, इसमें दो कप oats का पाउडर हम डालेंगे। ये रोस्टेड oats का पाउडर है जो मैंने पहले से तैयार रखा है, इसे भी हम डाल देते हैं। इसमें भी मिक्स कर देंगे। दोनों मिश्रण मिलके तीन कप हो गए हैं, तो इसमें हमें डेढ़ कप दही की आवश्यकता होगी। ये दही मैं डाल देती हूँ। मिक्स करके इसका बैटर हम तैयार कर लेंगे। बैटर हमें वैसा चाहिए जैसा इडली के लिए होता है। ये हमारा बैटर बनके तैयार हो गया है। इस बीच हम स्टीमर को गर्म करने के लिए गैस पर रख देते हैं। इडली का बैटर बनाने के लिए हम एक वघारिया गरम करेंगे, जिसमें हमें दो टेबल स्पून तेल, डेढ़ टेबल स्पून तेल लेंगे हम। इसमें हम वन पिंच हींग, Rai, one four teaspoon rai, one four teaspoon jeera. Gas हम ऑफ कर देते हैं। इसी में हम अदरक के पीसेस डाल देंगे और हरी मिर्च भी इसी में डाल देते हैं। गैस ऑफ है हमारी। और थोड़े से कड़ी पत्तों की कतरन हम इसमें डालेंगे। कड़ी पत्तों को काट कर डालना है हमें। और इसमें दो टेबल स्पून पानी डाल देंगे। और इस चॉप को हम ओट्स और इडली वाले बैटर पर डाल देंगे। ओट्स और इडली के बैटर पर हम डाल देंगे। अब इसमें बाकी की सामग्री हमें डालना है, वह है एक से डेढ़ टी टेबल स्पून गोभी, एक से डेढ़ टेबल स्पून मटर और एक से डेढ़ टेबल स्पून गाजर। इन सारी सब्जियों को मैंने खौलते पानी में एक मिनट के लिए बॉयल किया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे। नमक टेस्ट के हिसाब से डालना है। और one four teaspoon, only one fourth बेसन डाल देंगे। यह बेसन इडली में बाइंडिंग का काम करेगा। ऐसे तो ये बेसन डालना ऑप्शनल है, लेकिन इससे इडली का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए, ये हमारा बैटर तैयार हो गया है और स्टीमर भी यहाँ हमारा रेडी है। अब इसमें हम इडली रखेंगे। इडली के पॉट को मैंने पहले से ग्रीस करके रखा है। थोड़ा सा तेल लगा दिया है इडली के पॉट में। अब हम बैटर को इसमें पोर करेंगे। कंसिस्टेंसी चेक कर लेते हैं, ये ड्रॉपिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है। अब हम इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स जो है वह है इनो। इसी की वजह से इडली फ्लफी होती है। ये fruit salt है, इसे हम एक टीस्पून डालेंगे बैटर में। और एक टीस्पून डालते ही हम देखेंगे बैटर जो है वह बहुत ही हल्का हो गया है। ये देखिए, बैटर बहुत ही हल्का हो गया है, इसे अब हम इडली स्टैंड में डालेंगे। और अब यह जो प्रोसेस है इडली स्टैंड में बैटर को पोर करने का, यह बहुत ही क्विक होना चाहिए। अगर इस प्रोसेस में देर हो जाएगी तो इडली आपकी उतनी सॉफ्ट नहीं बनेगी जितनी बननी चाहिए। और इडली को हम स्टीम होने के लिए रख देते हैं। और हमारी इडली को स्टीम होने में बारह से पंद्रह मिनट लगेंगे। अब पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हमारी इडली बनके तैयार है। अब इसे हम बाहर निकालते हैं। अब इडली को हम चाकू की मदद से बाहर निकाल लेंगे और सर्व करेंगे। ओट्स और रवा की हेल्दी इडली हमारी बनकर तैयार है। इसे हम चने की दाल और नारियल की स्वादिष्ट चटनी के साथ सर्व करेंगे। आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें और मेरे चैनल पर नीचे दिए गए रेड बटन पर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।